Hello student, welcome back to my channel Samrat academy. Student, मेरा नाम है आकाश और मेरे प्यारे विद्यार्थियों, अब तो आप लोगों का इंतजार बिल्कुल खत्म हो गया। आप लोगों को टेंशन थी math की, ठीक है, और इस पे हमने एक महीने से काम कर रहा था, ठीक है, टाइपिंग का काम करवा रहा था और ये फाइनली आप लोगों का आज कंप्लीट हो गया। पूरा का पूरा मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन मैं एक ही वीडियो में आप लोगों को देने वाला हूँ। पूरा मोस्ट इंपोर्टेंट मैंने खुद अच्छे तरीके से पूरे बुक का क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट है टाइप कराया है, सब कुछ आप लोगों को मिलने वाला है। अच्छे तरीके से आप लोग इस क्वेश्चन को तैयार कर लेना, हंड्रेड परसेंट मेरी गारंटी है, इससे बाहर एक प्रश्न नहीं आएगा, ठीक है। अभी आप लोगों के पास कुछ समय जो बचा हुआ है, पूरी की पूरी आप लोग कोई math ना कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ना लगाइए। जो मैं आप लोगों को इस वीडियो में जितना क्वेश्चन देने वाला हूँ उस क्वेश्चन को बस लगा के आप लोगों को board exam में पहुंचना है। वीडियो को लाइक कर दो, इस पर बहुत हमने एक महीने रिसर्च किया है, एक महीने मेहनत लगी है। वीडियो पे कम से कम पाँच हज़ार लाइक हमने इस बार टारगेट रखा है, पाँच हज़ार लाइक आप लोगों को पहुंचाना है। वीडियो को इतना शेयर करो ना कि जिसके पास अगर वीडियो पहुंच गया तो समझ लो कि math में वो चाहेगा तो सौ में सौ अंक ला सकता है, ठीक है, ये मेरी गारंटी है। हालांकि आप लोगों को अच्छे तरीके से ये वीडियो मिल गई है, ठीक है, तो आप लोग इस क्वेश्चन को नोट करना, पूरे क्वेश्चंस को तैयार करके जाना। चलो हम बात करते हैं चैप्टर वाइज हमने क्वेश्चन लिया है, पूरा चैप्टर यहाँ के टोटल टोटल हम लोग चौदह क्वेश्चन, चौदह चैप्टर जो आप लोग 2023 board exam में पूछा जाएगा। जो चैप्टर छूटा हुआ उस चैप्टर का हमने क्वेश्चन नहीं लिया है, जो आप लोगों को पूछा जाएगा उसी चैप्टर के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लिया है। देखिए पहला चैप्टर, सबसे पहले पहला चैप्टर आप लोगों का है वास्तविक संख्या, और यह मैं आपको बता देता हूं एनसीईआरटी, एनसीईआरटी बुक में से आपके क्वेश्चन लिए गए हैं, तो एनसीईआरटी बुक में सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे, उस पर आप ट्रिक लगा लो, अभी ट्रिक लगा लो। तो चलो देखते हैं पहला प्रश्न। देखो पहला जो प्रश्न है वह प्रश्नावली का प्रश्न है। प्रश्नावली पहला, उदाहरण पहला आप लोगों को करना है, ठीक है। मैं प्रश्न नहीं पढ़ूंगा, प्रश्न पढ़ूंगा तो बहुत सारा क्वेश्चन से बहुत समय लग जाएगा, बस मैं आपको बताते जा रहा हूं, आप ट्रिक लगाओ। आपको दिख रहा है ना क्या लिखा हुआ है, आप नोट करो। मैं पढ़ूंगा एक एक प्रश्न तो बहुत टाइम लग जाएगा। उदाहरण पहला आप लोगों को तैयार करना है। इसके बाद उदाहरण तीसरा, यह क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उदाहरण तीसरा दिख रहा है, आप लोग नोट कर लो, ठीक है, उदाहरण तीसरा। इसके बाद तब जाके आप प्रश्नावली स्टार्ट करना, प्रश्नावली 1.1। प्रश्नावली 1.1 का क्वेश्चन नंबर तीसरा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ तक है, इसको आप लोगों को नोट करके लगाना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे हम बात करेंगे तीसरा प्रश्न आप नोट कर लेना। इसके बाद प्रश्न नंबर चौथा, प्रश्न नंबर चौथा very very most important question है जो कि आपको तैयार करके जाना है। चौथे के बाद आप लोगों को प्रश्न नंबर पांचवा भी करना है, यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ये सारे क्वेश्चंस करके जाना, एक प्रश्न बाहर नहीं आएगा। सौ में सौ नंबर लाओगे, मेरी गारंटी है, सौ में सौ नंबर की मैं बात कर रहा हूँ। चलो आगे बात कर लेते हैं अगला प्रश्न। अब स्टार्ट होगी आपकी प्रश्नावली 1.2। क्या होगी? प्रश्नावली 1.2 स्टार्ट होगी और यहाँ से आप लोगों को क्वेश्चन नंबर तीसरा करना है। प्रश्नावली 1.2 में जाना, क्वेश्चन नंबर तीसरा, और वो भी क्वेश्चन नंबर तीसरे में यहाँ पे आप देख रहे हो तीन क्वेश्चन दिया हुआ है। ये तीनों क्वेश्चन ज्ञात करना है, एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात करना है अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा। ये तीनों क्वेश्चन आपको लगा कर जाना है, ठीक है, प्रैक्टिस करनी है अच्छे तरीके से। आगे अगर हम बात करें तो अगला प्रश्न आएगा उसी में से पांचवा। पांचवा प्रश्न आप लोगों को याद करके जाना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से लगा कर जाना, बार बार प्रैक्टिस करके जाना इसकी। आगे बात करें प्रश्न नंबर पांचवें के बाद आप लोगों को जो प्रश्न करना है वह है प्रश्न नंबर सातवां, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्रश्न नंबर सातवां, यहाँ तक है, आप इसको नोट करना, लगा के जाना। इसके बाद अगर हम बात करें आगे अगला प्रश्न जो कि इंपॉर्टेंट है वो आपका प्रमेय 1.4 बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट यह प्रमेय है, और उदाहरण नंबर 9, ये दोनों आपको लगे होने चाहिए कि सिद्ध कीजिए कि करणी में दो अपरिमेय संख्या है। अगर एक सिद्ध करने आ गया तो ये भी ऑटोमेटिक कर लोगे। तो दोनों हमने बता दिया कि प्रैक्टिस करके जाना, प्रमेय 1.4 और उदाहरण 9। इसके बाद आप लोगों का प्रश्नावली स्टार्ट होगा 1.3, और 1.3 का क्वेश्चन नंबर दूसरा आप लोगों का रटा होना चाहिए, ठीक है, ये वाला प्रश्न। तो ये प्रश्न क्लियर होना चाहिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद अगर आगे हम बात करेंगे तो आगे बढ़ेंगे तो प्रश्न नंबर तीसरा, प्रश्न नंबर तीसरा very very most important question है कि सिद्ध कीजिए कि निम्नलिखित संख्याएं अपरिमेय हैं, ठीक है, यह वाला एक बटे करणी में दो, तीसरे का पहला प्रश्न आप लोगों को आना ही चाहिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं, अगला जो प्रश्न आप लोगों को नोट करना है। अब यहाँ से देखो दूसरा चैप्टर तो है नहीं, बहुपद है नहीं, तो बहुपद क्या पढ़ना है, ठीक है। अब आ गया आप लोगों का तीसरा चैप्टर, दो चर वाले रैखिक समीकरण, दो चर वाले रैखिक समीकरण, और वहां पे खोलो प्रश्नावली 3.1, किताब लेकर बैठो, किताब में ट्रिक लगाते चलना, ठीक है, किताब लो, किताब में ट्रिक आप लगाते चलना। 3.1 में आओ, और 3.1 में देख पा रहे हो क्वेश्चन नंबर पहला, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पहला, ये आप लोगों को आना ही चाहिए किसी कीमत पे। इसके बाद 3.1 खत्म, बस मात्र एक ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उसमें है जो कि आप लोग लगा के जाना। इसके बाद 3.2 स्टार्ट करना, 3.2 में देखो, 3.2 में क्वेश्चन नंबर पहला very very most important question है जो कि आप लोगों को लगा के जाना। इसमें तीन प्रश्न हैं, यहाँ पे मैंने गैप दे दिया है, ये तीनों प्रश्नों को लगा कर जाना है आप लोगों को, ठीक है, नोट करना। किताब में जाकर देखो ना, 3.2 में जाओ, क्वेश्चन नंबर पहला देखो, ये मिल जाएगा, तुरंत क्वेश्चन मिल जाएगा। चलो आगे बात कर लेते हैं। अगला उसी प्रश्नावली में का प्रश्न नंबर तीसरा, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। और तीसरा में देखिए कितना क्वेश्चन दिया हुआ है, एक तो पहला क्वेश्चन यहाँ दिया हुआ है, ठीक है। इसके बाद अगर हम नीचे चलें तो इसमें देखो दूसरा क्वेश्चन भी दिया है जो कि लगा के जाना है, तीसरा प्रश्न भी दिया है, और यहाँ पे चौथा प्रश्न भी दिया है जो कि आप लोगों को लगा के जाना है। ये चौथा प्रश्न दिख रहा होगा, ठीक है, चौथा प्रश्न है। फिर देखो नीचे एक प्रश्न और दिया है पांचवा, मतलब टोटल पांच प्रश्न दिए हैं, पांचों प्रश्न आप लोगों को लगा के प्रैक्टिस करके जानी है। आगे बात करेंगे प्रश्न नंबर पांचवा। देखो एक आयताकार बाग जिसकी लंबाई चौड़ाई से चार मीटर अधिक है, इसका अर्ध परिमाप छत्तीस मीटर, बाग की विमाई ज्ञात कीजिए। Very very most important question है, आपको प्रैक्टिस करके जानी है। इसके बाद अगर हम बात करें अगला प्रश्न, देखो प्रश्न नंबर सातवां, वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट। प्रश्न नंबर सातवां क्या है जो कि आप लोगों को लगा के जाना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं यहाँ पे शो कर दे रहा हूँ, आप लोगों को दिख रहा होगा अच्छे तरीके से, इसको नोट करो जल्द। आप जाके प्रश्नावली स्टार्ट होगी, प्रश्नावली 3.3, 3 का क्वेश्चन नंबर दूसरा आप लोगों का रटा होना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दूसरा एकदम प्रैक्टिस कर लो, ठीक है, एक प्रश्न बाहर नहीं जाएगा, 100 में 100 नंबर लेके आओगे 2023 board exam, मेरी गारंटी है। बहुत रिसर्च किया गया है इस प्रश्न पे। इसके बाद यहाँ पे देखो क्वेश्चन नंबर तीसरा का चौथा आप लोगों को लगा के जाना है, तीसरे का चौथा। इसके बाद आगे अगर हम बढ़ें, जल्दी जल्दी से भी पूरा बताना हम लोगों को। तीसरे का पांचवा दिख रहा है ना, आप लोग नोट कर लेना, पढ़ने की क्या जरूरत है, ट्रिक लगा लेना बुक खोलकर। तीसरे के पांचवा। आगे अगर हम बात करें, अगला है तीसरे का छठवां। देखो यह प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, तीसरे का छठवां, ठीक है। इसके बाद तब उदाहरण तेरहवां देखना, उदाहरण तेरह, यही प्रश्न आप लोग जितना टाइम बचा है ना बस यही प्रश्न की प्रैक्टिस करो, उदाहरण तेरहवां। इसके बाद स्टार्ट होगा प्रश्नावली 3.4, 3.4 का क्वेश्चन नंबर दूसरा का क्वेश्चन नंबर पहला आपको रटा होना चाहिए। इसके बाद दूसरा का पहले के बाद फिर दूसरा का दूसरा रटा होना चाहिए, दूसरे का छठवां क्वेश्चन रटा होना चाहिए। छठवां क्वेश्चन दिख रहा है ना आप लोगों को, ठीक है। छठवां नहीं है, सॉरी, ये चौथा है, टाइप मिस्टेक हुआ है, चौथा है, क्या है ये चौथा है, ठीक है। चौथा के बाद फिर आप लोगों को पांचवा प्रश्न भी रटा होना चाहिए। पांचवा प्रश्न एकदम प्रैक्टिस कीजिए, जम के प्रैक्टिस कीजिए, चार घंटे पाँच घंटे चार घंटे डेली math लगाइए, ठीक है। अगर सौ में सौ नंबर लाना चाहते हैं बस इन्हीं प्रश्नों की प्रैक्टिस कीजिए। चलो आगे बात करते हैं, फिर उदाहरण पंद्रहवां, उदाहरण पंद्रह आप लोगों को लगा के जाना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट उदाहरण नंबर पंद्रह। इसके बाद अगर आगे बढ़ें तो उदाहरण नंबर सोलह दिख रहा है ना आप लोगों को, उदाहरण नंबर सोलह नोट कीजिए और जल्दी से लगा कर जाइएगा, ठीक है। चलो आगे बात कर लेते हैं। अगला है 3.5, 3.5 का दूसरा का पहला, फिर दूसरे का दूसरा, ठीक है, दूसरे का पहला, दूसरे का दूसरा। इसके बाद प्रश्न नंबर चौथा, प्रश्न नंबर चौथा, तो चौथे में आपको चौथा लगाना है। प्रश्न नंबर चौथे का चौथा आप लोगों को क्वेश्चन प्रैक्टिस करके जानी है, ठीक है। इसके बाद पांचवा प्रश्न भी, चौथा और पांचवा दोनों, ठीक है, जो दिख रहा है प्रश्न इस। इसके बाद हम बात करेंगे अगला प्रश्न 3.6, 3.6 प्रश्नावली में उदाहरण 19 आप लोगों का रटा होना चाहिए। उदाहरण 19 very very most important question है, यह प्रश्न हमेशा से आता है, इस बार भी आने वाला है, ठीक है, तैयार करके जाना। आगे बात कर लेते हैं, अगला है प्रश्न नंबर दूसरा, ठीक है। प्रश्न नंबर दूसरा में देखो, प्रश्न नंबर दूसरा में पहला प्रश्न है, ठीक है, इसके बाद दूसरा प्रश्न है, ठीक है, दूसरा प्रश्न के बारे में बात करें, इसके बाद तीसरा प्रश्न भी आपको रटा होना चाहिए, तीसरा प्रश्न जो यहाँ तक है, तीसरा प्रश्न के बारे में बात करें, अगला बढ़ें तो तीसरा खत्म। अब यहाँ से चौथा लेसन स्टार्ट हो गया, द्विघात समीकरण। चौथा लेसन क्या है आपका, द्विघात समीकरण। द्विघात समीकरण में कौन से क्वेश्चन लगा के जाना है, प्रश्नावली खोलिए 4.1, क्या खोलेंगे 4.1, 4.1 में क्वेश्चन नंबर दूसरा जाइए और क्वेश्चन नंबर दूसरा में आप क्वेश्चन नंबर तीसरा और क्वेश्चन नंबर यह चौथा पूरा रट जाना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दूसरा और चौथा क्वेश्चन रटना होना चाहिए। इसके बाद आप बुक खोलो प्रश्नावली 4.2, प्रश्नावली 4.2, 4.2 में क्वेश्चन नंबर पांचवा एकदम रटा होना चाहिए आपको, वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद अगर हम बात करें तो question number six very very most important है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, आप इसको लगा के जाना है, ठीक है। इसके नीचे क्वेश्चन और ये वाला नीचे ही वही है क्वेश्चन। इसके बाद तब यहाँ दिख रहा है ना आपको अच्छे तरीके से, चलो आप देखो उदाहरण आठवां, ये उदाहरण आठवां बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको लगाकर आपको जाना है किसी कीमत पे। पूर्ण वर्ग विधि से आता है समीकरण को हल करने के लिए, मूल ज्ञात करने के लिए, ठीक है। चलो फिर तब जाके उदाहरण चौदह, उदाहरण चौदह में दो क्वेश्चन दिया है, एक पहला एक दूसरा दिया हुआ है, जो कि रटा होना चाहिए आप लोगों को, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं। अगला प्रश्न है उदाहरण पंद्रह, क्या है उदाहरण पंद्रह, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उदाहरण पंद्रह, जो कि आपको तैयार करके जाना है। आगे बात करें तो अगला प्रश्न देखो, आप प्रश्नावली 4.3 खोलो, 4.3 में क्वेश्चन नंबर चौथा पूरा रटा होना चाहिए आप लोगों को अच्छे तरीके से। इसके बाद अगर हम बात करें तो अगला प्रश्न नंबर पाँचवा, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यह प्रश्न जल्दी जल्दी से आप ट्रिक लगाते जाओ, पूरा हमें किताब ट्रिक लगवानी है, ठीक है। सौ में सौ नंबर लाना है तो पूरी किताब का ट्रिक लगाए कि उन क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लो अभी से। चलो आगे बात कर लेते हैं। अगला देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको नोट करो। Question number six, question number six के बाद आपको ट्रिक लगाना है अगला क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन हो गया, आगे हम बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर आठवां ट्रिक लगा लो, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट, देख के आप पहचान जाओगे कि क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि नहीं, ठीक है। इसके बाद हम बात करें तो नाइन प्रश्न पे ट्रिक लगाओ, प्रश्न नंबर नाइन, ठीक है। प्रश्न नंबर नाइन आपको दिख रहा है ना, प्रश्न नंबर नाइन हो गया तो आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर दसवें की तरफ। प्रश्न नंबर दसवां भी आप लोगों को ट्रिक लगाना है। प्रश्न नंबर दसवां अगर आप ट्रिक लगा लिए हो तो प्रश्न नंबर ग्यारह पे भी ट्रिक लगाओ, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे बात करेंगे, अब यहाँ से प्रश्नावली 4.4 स्टार्ट होता है। 4.4 को क्वेश्चन नंबर पहला, पहला में तीन सवाल दिया, तीनों क्वेश्चन आपको रटे होने चाहिए, तीनों, ठीक है, प्रैक्टिस करके जाना। इसके बाद प्रश्न नंबर दूसरा, दूसरा में भी दो प्रश्न दिए हैं जो कि आपको एकदम लगा कर जाना है। इसके बाद हम बात करें तब यहाँ से प्रश्नावली सिक्स स्टार्ट होती है। और सिक्स प्रश्नावली क्या है, त्रिभुज, ठीक है, त्रिभुज चैप्टर अब यहाँ से हमारा स्टार्ट हो गया, ठीक है। अब त्रिभुज देखने वाले हैं, तो चलो त्रिभुज देखते हैं। त्रिभुज में आपको प्रमेय जो 6.1 है पूरा रटा होना चाहिए, 6.1। देखो अन्य दो भुजाओं का, यहाँ भुजाओं लिखा है, ये लिखा है भुजाओं मिट गया है, ये थोड़ा भुजाओं लिखा हुआ है, ठीक है, भुजाओं, इसको नोट करना। इसके बाद प्रश्नावली स्टार्ट करना 6.1, 6.1 में यह तीसरा क्वेश्चन ट्रिक लगा लो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हम बात करें तीसरा के बाद चौथा प्रश्न वेरी वेरी मोस्ट, और पांचवा प्रश्न पे भी ट्रिक लगाओ। आगे बढ़ेंगे, अगला छठवां प्रश्न, छठवां प्रश्न में ट्रिक लगाओ, दिख रहा है ना आप लोगों को, नोट करो। इसके बाद नोट करना क्या है, किताब खोल के ट्रिक लगा लो ना आप, जिनके पास किताब नहीं हो तो नोट कर सकते हैं, जिनके पास किताब है वो ट्रिक लगा लें, किताब पे ही फिर प्रैक्टिस करें। फिर question number nine, question number nine पर ट्रिक लगाओ, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे अगर हम बात करें तो अगला प्रश्न नंबर दसवां, प्रश्न नंबर दसवां, इस पर ट्रिक लगा लो किताब खोलकर, बहुत इंपॉर्टेंट।
ठीक। इसके बाद उदाहरण सातवां आना, उदाहरण सातवां भी इंपॉर्टेंट है जो दिख रहा है आप लोगों को, और साथ ही साथ उदाहरण आठवां जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये रट जाना। तब जाके प्रश्नावली स्टार्ट होगी आपकी 6.3, और 6.3 में चौथा जो प्रश्न है आप लोगों को आना चाहिए, चौथा प्रश्न। इसके बाद अगर हम बात करेंगे पांचवा प्रश्न की तरफ, पांचवा प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। इसके बाद सातवां प्रश्न, पांचवा और सातवां प्रश्न एकदम रटा होना चाहिए। सातवां दिख गया ना, पूरा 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 दिख रहा होगा आप लोगों को सातवां। इसके बाद अगर हम बात करें आठवां प्रश्न, इसके बाद दसवां प्रश्न, पूरे किताब का महत्वपूर्ण प्रश्न बता रहा हूँ, ये दसवां दिख रहा है ना पूरा का पूरा ये। चलिए आगे बात करते हैं, दसवां के बाद ग्यारहवां प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है और बारहवां प्रश्न भी, ग्यारहवां और बारहवां प्रश्न। आगे बात करेंगे तेरहवां, चौदहवां, देख रहे हो लगातार ये जो प्रश्न है भाई इंपॉर्टेंट है तो बताना तो पड़ेगा भाई, लगातार ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पंद्रहवां, इसके बाद तब स्टार्ट करना प्रमेय 6.6, यह 6.6 जो प्रमेय है इसको एकदम रट जाना। इसके बाद 6.4 पर ट्रिक लगाओ, प्रश्नावली 6.4 का क्वेश्चन नंबर दूसरा, क्वेश्चन नंबर दूसरा वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद अगर हम बात करें आगे तब आता है प्रश्न नंबर तीसरा, इस पर ट्रिक लगाओ तीसरे प्रश्न पे। इसके बाद फिर आगे प्रश्न लगाओ पाँचवें पे, ये पांचवा ट्रिक आप लगाओ। पांचवें के बाद फिर आगे बढ़ोगे, अगला प्रश्न दिखेगा प्रश्न नंबर सिक्स, प्रश्न नंबर सिक्स पे आप ट्रिक लगाओ, ये वाला जो प्रश्न दिख रहा है। प्रश्न नंबर सिक्स के बाद आगे बढ़ोगे तो प्रश्न नंबर सेवन दिखेगा, प्रश्न नंबर सेवन आप लोगों को पूरा दिख रहा है, प्रश्न नंबर सेवन पे ट्रिक लगा लो। अब आगे बढ़ो, प्रमेय 6.8 बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, प्रमेय 6.8 रटा होना चाहिए। इसके बाद प्रमेय 6.9, ठीक है, प्रमेय 6.9 बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक दिख रहा है ना, नोट कीजिए। इसके बाद उदाहरण दसवां, उदाहरण दसवां बहुत इंपॉर्टेंट है, उदाहरण दसवां। आगे बात करेंगे, अगला प्रश्न है उदाहरण बारह। ये जो प्रश्न है भाई, नहीं इससे बाहर कहाँ, सौ में सौ की तैयारी हो रही है भाई, तो मैं आपको बता रहा हूँ बहुत रिसर्च करने के बाद ये सारी चीज़ें तैयार की गई हैं, एक प्रश्न बाहर नहीं जाएगा, सौ में सौ की तैयारी चल रही है। इसके बाद उदाहरण तेरहवां, उदाहरण तेरहवां, ठीक है, यह। इसके बाद आगे बढ़ोगे तो उदाहरण चौदह, उदाहरण चौदह इंपॉर्टेंट। इसके बाद तब प्रश्नावली six point five, six point five में क्वेश्चन नंबर तीसरा, ठीक है, क्वेश्चन नंबर तीसरा आपको रटा होना चाहिए। इसके बाद आगे अगर बढ़ते हो तो क्वेश्चन नंबर चौथा जो आप लोगों के दिख रहा है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप ट्रिक लगाओ अगले प्रश्न पे, प्रश्न नंबर सातवां, ठीक है, प्रश्न नंबर सातवां आपको दिख रहा है, प्रश्न नंबर सातवां पे आप ट्रिक लगाओगे, प्रश्न नंबर सातवां इसको नोट करो। प्रश्न नंबर सातवें के बाद आप आगे आओगे प्रश्न नंबर आठवां, प्रश्न नंबर आठवां में देखो दो पार्ट दिया हुआ है, दोनों रटा होना चाहिए, ठीक है, दिख रहा है ना आप लोगों को, ट्रिक लगा दो। इसके बाद तो प्रश्न नंबर ग्यारह पे आओगे और ग्यारह यहाँ से करोगे, ठीक। चलो आगे बात कर लेते हैं, अगला प्रश्न देखो। इसके बाद तेरहवां प्रश्न, तेरहवां प्रश्न नोट करो, तेरहवां के बाद ट्रिक लगा लो चौदहवां पे, ठीक है, चौदहवां प्रश्न। देखो मैं आपको बता रहा हूँ पास होने के लिए नहीं, ये सौ में सौ लाने की तैयारी चल रही है, तब मैं आप लोगों को कितना क्वेश्चन इंपॉर्टेंट करा रहा हूँ। इसके बाद प्रश्न नंबर पंद्रह, प्रश्न नंबर पंद्रह, इसको पूरा रटना, प्रश्न नंबर पंद्रह को। प्रश्न नंबर पंद्रह के बाद आगे अगर बढ़ते हैं तो प्रश्न नंबर सोलह ट्रिक लगा लो, प्रश्न नंबर सोलह पे। सोलह के बाद अगर आगे बढ़ें तो अब यहाँ से निर्देशांक ज्यामिति सातवां चैप्टर स्टार्ट हो गया। निर्देशांक ज्यामिति, निर्देशांक ज्यामिति खोलो सातवां चैप्टर। सातवां चैप्टर खुलने के बाद उदाहरण नंबर पहले पे ट्रिक लगाओ, उदाहरण पहला पे और उदाहरण दूसरा, दोनों ट्रिक लगा लो, ठीक है। और इसको एकदम प्रैक्टिस कर लेना है। फिर उदाहरण चौथा पे भी ट्रिक लगाओ और उदाहरण पाँचवें पे भी ट्रिक लगाओ। उदाहरण चौथा और उदाहरण पाँचवा दिख रहा है ना आप लोगों को। इसके बाद तो प्रश्नावली स्टार्ट करो सेवन पॉइंट वन, और सेवन पॉइंट वन में सीधे डायरेक्ट क्वेश्चन नंबर सातवें पे पहुंचो और क्वेश्चन नंबर आठवें पे पहुंचकर इनको ट्रिक लगाओ, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। ये दो, दो क्वेश्चन दिखाई दे रहे हैं, बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है। इसके बाद अगर हम बात करें आगे तो प्रश्न नंबर नाइन पर ट्रिक लगाइए, ठीक है। प्रश्न नंबर नाइन के बाद अगर आगे हम बात करें तो प्रश्न नंबर दस पे ट्रिक लगाइए, ये प्रश्न नंबर दसवां। प्रश्न नंबर दसवें के बाद आगे बात करें तो उदाहरण नंबर छठवें पे ट्रिक आप लगाइए, ठीक है, दिख रहा आप लोगों को। उदाहरण छठवें के बाद अगर आगे बढ़ें तो उदाहरण सातवां और उदाहरण आठवां, ये दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर आप ट्रिक लगाइए। इसके बाद आगे अगर बढ़ेंगे तो प्रश्न और उदाहरण अभी नाइन बचा हुआ है, उदाहरण दस बचा, ये सारे क्वेश्चंस बनते हैं। सबसे ज़्यादा है तो एग्जाम में आप लोगों के एग्जाम्पल पूछे जाते हैं, उदाहरण पूछे जाते हैं, इसलिए हम ज़्यादातर उदाहरण पे ज़्यादा फोकस किया हूँ और वो भी हमने एनालिसिस किया है कि कौन से क्वेश्चन पूछा जाता है उसको हमने चूज किया है। आगे बात कर लेते हैं, तब जाके प्रश्नावली सेवन पॉइंट टू स्टार्ट करना। सेवन पॉइंट टू में प्रश्न नंबर आठवें पे जाना, प्रश्न नंबर आठवें के बाद प्रश्न नंबर नाइन पे जाना है, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन रटे होने चाहिए। चलो आगे अगर बात कर लेते हैं, नाइन भी हो गया, नाइन के बाद प्रश्न नंबर दसवां, इसके बाद तब जाके प्रश्नावली स्टार्ट करना है। प्रश्नावली सेवन पॉइंट थ्री, सेवन पॉइंट थ्री में क्वेश्चन नंबर दूसरा, दो क्वेश्चन दिया, दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और आपको ट्रिक लगा लेना है, अच्छे तरीके से इसको रिवाइज कर लेना है। फिर प्रश्न नंबर तीसरे पर ट्रिक लगाना है, प्रश्न नंबर चौथे पर ट्रिक लगाना है। तीसरा चौथा प्रश्न हो गया। अब आपका आठवां चैप्टर स्टार्ट हो गया त्रिकोणमिति। अब त्रिकोणमिति में आपको उदाहरण पांचवा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि इस पर ट्रिक आपको लगाना उदाहरण पांचवा। उदाहरण पांचवें के बाद अगर आगे बढ़ें तो क्वेश्चन नंबर दूसरा आएगा, फिर क्वेश्चन नंबर चौथा आएगा, ठीक है। इसके बाद आगे बात कर लेते हैं अगला अगला जो आप लोगों का प्रश्न है प्रश्न नंबर नाइन ट्रिक लगे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये दो नाइन वाले सारे क्वेश्चन आपको आने चाहिए। इसके बाद प्रश्न नंबर दसवें पे भी ट्रिक लगाइए। दसवां के बाद तब आगे अगर हम बढ़ेंगे तो उदाहरण सातवां आप मुलाकात होगी, उदाहरण सातवां दिख रहा होगा, उदाहरण सातवां लगाइए। इसके बाद ट्रिक लगाइए उदाहरण आठवें पे, बहुत ज़्यादा, ये तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उदाहरण आठवां, सभी इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बता रहा हूँ, सौ में सौ की तैयारी चल रही है, गारंटी इससे बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। अगर आगे बात कर लेते हैं, प्रश्न उदाहरण आठवां भी हो गया ना, अब जाके प्रश्नावली स्टार्ट होगी, प्रश्नावली एट पॉइंट टू, और एट पॉइंट टू में आपको क्वेश्चन नंबर तीसरा पे एकदम ट्रिक लगा देना अच्छे तरीके से और पूरा रट जाना इन क्वेश्चनों को, ठीक है। आगे अगर हम बात करेंगे तो प्रश्नावली स्टार्ट होगी आपकी 8.3, और 8.3 सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नंबर फोर, भर भर क्वेश्चन पड़े हुए हैं, ठीक है, एग्जाम में। मैं आपको बता रहा हूँ, अब बहुत रिसर्च करने के बाद मैं आपको बता रहा हूँ, ये सारे क्वेश्चन इतने आते हैं ना, पॉपुलर प्रश्न, यहाँ से एक प्रश्न बाहर नहीं जाएगा। इसके बाद अगर बात करेंगे तो question number six, very very most important question number six है।
चलिए नोट करते रहिए, आगे हम बढ़ते हैं, बहुत सारा क्वेश्चंस कराना। चलिए आगे बात करेंगे। अब आप लोगों का आ गया प्रश्नावली 9। अब देखिए एक पॉइंट मैं आपको बताता हूँ, जो प्रश्नावली 8.4 था वो एग्जाम से कट गया है, इसलिए हमने 8.4 में ट्रिक नहीं लगाया है, ठीक है। चलो आगे बात कर लेते हैं। अगला है प्रश्नावली 9, हाइट एंड डिस्टेंस, ठीक है, उसका उदाहरण पहला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उस पर ट्रिक लगा लो। आगे अगर बात करेंगे, आगे देखो उदाहरण दूसरा वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस पर ट्रिक लगाओ। इसके बाद आगे बढ़ो, उदाहरण तीसरा, इसके सभी उदाहरण ही पूछे जाते हैं एग्जाम में, इतना बता दें, सभी उदाहरण ही पूछे जाते हैं, दावे के साथ कह रहा हूँ, सभी उदाहरण आपको रटे होने चाहिए। इस बार जो आप लोगों का मॉडल पेपर लॉन्च हुआ 2023 का, उसमें भी उठाकर देख लो, दोनों क्वेश्चन हाइट एंड डिस्टेंस का दिया है, दोनों उदाहरण ही दिया है, ठीक है। चलो और आगे बात करते हैं, उदाहरण चौथा लगा लिया आपने, उदाहरण चौथा के बाद उदाहरण पांचवा देखो, उदाहरण पांचवा बहुत इंपॉर्टेंट, उदाहरण एक भी नहीं छोड़ना, मैं आपको बता रहा हूँ ना, इसके उदाहरण एक भी छोड़ना नहीं। पांचवें के बाद देखो उदाहरण छठवां भी हमने लगाया है ट्रिक, उदाहरण सातवां भी ट्रिक हमने लगाया है। तो भाई मैं आपको बता रहा हूँ ना, आप मेरे पे विश्वास कीजिए, एक प्रश्न बाहर नहीं जाएगा, पूरे एग्जाम की बात कर रहा हूँ। उदाहरण सातवां, मतलब सातों उदाहरण आपको रटे होने चाहिए। इसके बाद तब आप प्रश्नावली 9.1 में जाना और मात्र चौदहवां क्वेश्चन करना, question number 14 important question, trick लगा लो। इसके बाद 14 यहाँ तक ये भी है, उसी 14 में ही नोट कर लेना। यहाँ से 15 क्वेश्चन, पंद्रहवें क्वेश्चन पे ट्रिक आप लगा लो। पंद्रहवें के बाद अगर आगे हम बात कर लेते हैं तो आगे सोलहवां क्वेश्चन आता है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है सोलह। तब जाके प्रश्नावली आप लोगों का यहाँ पे 10। अब देखिए प्रश्नावली जो 10 है, तो प्रश्नावली 10 तो हट गया है आप लोगों का, तो प्रश्नावली 10 को मैं यहाँ पे साइड कर देता हूँ, प्रश्नावली 10 पूछा नहीं जाएगा। प्रश्नावली 11, वृत्त हट गया ना, पूरा चैप्टर हट गया वृत्त का। प्रश्नावली 11, 11 किसका है, रचनाएं से। अब रचनाएं हम लोग देखने वाले हैं, ठीक है। अब चैप्टर रचना स्टार्ट होने वाला है, तो रचना में आइए प्रश्नावली 11.1 में, 11.1 में जाइए और उदाहरण दूसरा पे ट्रिक लगाइए, उदाहरण दूसरा पे, और इसके बाद प्रश्न नंबर चौथा पे, प्रश्न नंबर चौथा, प्रश्न नंबर चौथा हो जाएगा, नीचे आना, प्रश्न नंबर छठवें पे ट्रिक लगाना है, और प्रश्न नंबर छठवें पे ट्रिक लग जाए तो आगे बढ़ना, तुरंत प्रश्न नंबर सातवें पे ट्रिक लगाओ। प्रश्न नंबर सातवें के बाद तब प्रश्नावली आपकी 11.2 स्टार्ट होगी, और इसमें क्वेश्चन नंबर तीसरे पर ट्रिक लगाओ और क्वेश्चन नंबर चौथे पर ट्रिक लगाओ, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर चौथा ट्रिक लग जाएगा, फिर क्वेश्चन नंबर पाँचवें पर ट्रिक लगा लो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यह। आगे बात करेंगे छठवें क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर छठवें पर ट्रिक लगाने के बाद आपका बारहवां चैप्टर स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल आप लोगों का बारहवां चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन आते हैं। चलो प्रश्नावली 12.1 में जाओ और क्वेश्चन नंबर पहले पे आप ट्रिक लगा लो। क्वेश्चन नंबर पहले पे ट्रिक लगाने के बाद नीचे बढ़ोगे तो प्रश्न नंबर दूसरे पे ट्रिक लगाना है। यहाँ पे देखो प्रश्न नंबर दूसरे पे ट्रिक लगाने के बाद प्रश्न नंबर चौथे पे ट्रिक लगाओ, जल्दी जल्दी से आप ट्रिक लगाओ, बहुत सारा क्वेश्चन कराना है। इसके बाद उदाहरण तीसरा पे ट्रिक लगा लो, बहुत इंपॉर्टेंट है उदाहरण तीसरा। अब स्टार्ट होगा आपका प्रश्नावली 12.2। 12.2 में क्वेश्चन नंबर चौथा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको प्रैक्टिस करके जाना है।
चौथा क्वेश्चन के बाद question number six very very most important question है और ये भी क्वेश्चन नोट हो गया ना आप लोगों का। आइए प्रश्न नंबर नाइन की तरफ, प्रश्न number nine very most important question है। इसके बाद ठीक है भी लग गया। आगे अगर बात करें तो प्रश्न नंबर ग्यारह देखो, प्रश्न नंबर ग्यारह ये बहुत बार एग्जाम में प्रश्न आ चुका है, मैं आपको बता रहा हूँ। प्रश्न नंबर ग्यारहवां, ठीक है, ग्यारहवां के बाद आप ट्रिक लगाओ तेरहवें प्रश्न की तरफ। तेरहवां प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, तब जाके आप आओगे उदाहरण चौदह पे, अरे उदाहरण चार पे, सॉरी उदाहरण चार पे ट्रिक लगा लो। उदाहरण चार के बाद उदाहरण छः पे ट्रिक लगाओ, उदाहरण छः, तो उदाहरण छः पे ट्रिक लग जाएगा, तब बारह पॉइंट आप थ्री स्टार्ट करोगे। अब बारह पॉइंट थ्री में क्वेश्चन नंबर पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस पर ट्रिक लगा लो। इसके बाद क्वेश्चन नंबर चौथे पे ट्रिक लगा लो, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नंबर चौथा, तब जाके आपको मिलेगा क्वेश्चन नंबर पाँचवा, इस पर ट्रिक लगा लो। क्वेश्चन नंबर पाँचवें के बाद नीचे आओ, क्वेश्चन नंबर पाँचवा का ही है, क्वेश्चन नंबर सिक्स पे ट्रिक लगाओ, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, ठीक है, यहाँ तक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स हो गया तो क्वेश्चन नंबर आठवें पे ट्रिक लगा लो, क्वेश्चन नंबर आठवां, very very most important question number आठवां। इसके बाद देखो question number nine, question number nine बहुत प्यारा प्रश्न है, ठीक है, इसको आप नोट करो, ट्रिक लगा लो बुक में। क्वेश्चन नंबर नौ हो गया, दस पे भी ट्रिक लगाओ, दस के बाद आगे अगर नीचे चलें तो बारह पे ट्रिक लगा लो, ठीक है, बारह प्रश्न हो गया, पंद्रह पे ट्रिक लगाओ, ठीक है, पंद्रहवां प्रश्न, पंद्रहवां के बाद अगर आगे हम बात करें तो सोलहवां प्रश्न, ठीक है, सोलहवां पे ट्रिक लगा लो। सोलहवां के बाद तब आप लोगों का चैप्टर स्टार्ट होता है तेरह, जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पृष्ठीय क्षेत्रफल आयतन। तेरह से तो भर भर क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, तो इसको अच्छे तरीके से तैयारी कर लेना। तेरह पॉइंट वन में आप जाओगे तो उदाहरण तीसरा पे ट्रिक लगाओ, उदाहरण तीसरा के बाद आगे बढ़ो तो उदाहरण चौथा, ये सारे उदाहरण बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में बहुत आते हैं, ठीक है। चलो आगे अगर हम बात कर लेते हैं तो उदाहरण चौथा हो गया। अब प्रश्नावली स्टार्ट होगी तेरह पॉइंट वन। तेरह पॉइंट वन में क्वेश्चन नंबर चौथा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपको लगा के जाना है। चौथे के बाद अगर हम बात करें तो प्रश्न नंबर पाँचवा वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। पाँचवा के बाद अगर बात करें तो प्रश्न नंबर सातवें पर ट्रिक लगाओ, प्रश्न नंबर सातवां, ठीक है, प्रश्न नंबर सातवां हो गया। चलो आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर सातवां के बाद प्रश्न नंबर नाइन पे ट्रिक लगाओ, प्रश्न नंबर नाइन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न नंबर नाइन है। इसके बाद ट्रिक नीचे लगाओगे उदाहरण छठवें पर, उदाहरण छठवां जैसे कंप्लीट हुआ आपका, तुरंत आगे बढ़ोगे और प्रश्न नंबर सातवां पे ट्रिक लगाओगे। ये प्रश्न नंबर सातवां, सौ में सौ नंबर लाना मेरे प्यारे विद्यार्थियों, वादा है मेरा, इससे बाहर क्वेश्चन आ नहीं सकता कभी ज़िंदगी में। आप इसको अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करके जाना। उदाहरण सातवां हो गया ना, अब तेरह पॉइंट टू में आओ, तेरह पॉइंट टू में क्वेश्चन नंबर तीसरा पे ट्रिक लगाओ, और क्वेश्चन नंबर तीसरा पे ट्रिक लगाने के बाद क्वेश्चन नंबर पाँचवें पे ट्रिक लगाओ, और क्वेश्चन नंबर पाँचवें पे ट्रिक लगाने के बाद क्वेश्चन नंबर सातवें पे ट्रिक लगाओ। क्वेश्चन नंबर सातवां जैसे ट्रिक लग जा रहा है तो आप आगे बढ़ोगे क्वेश्चन नंबर आठवां, क्वेश्चन नंबर आठवां पे ट्रिक लगाओ, यहाँ तक है। इसके बाद प्रश्नावली तेरह पॉइंट तीन स्टार्ट करोगे और इसमें उदाहरण नंबर नाइन पे ट्रिक लगा लो, उदाहरण नंबर नाइन के बाद उदाहरण दसवां पे ट्रिक लगाओ, ठीक है। उदाहरण दसवां के बाद आगे बढ़ोगे तो उदाहरण ग्यारह से मुलाकात होगी। उदाहरण नंबर ग्यारह पे ट्रिक लगाने के बाद तेरह पॉइंट तीन में चले जाओ, तेरह पॉइंट थ्री में क्वेश्चन नंबर चौथा पे ट्रिक लगा लो।
क्वेश्चन नंबर चौथा लगाने के बाद क्वेश्चन नंबर पाँचवा पे ट्रिक लगाओ, पाँचवा के बाद तब आगे बढ़ोगे आठवां पे, आठवां पे ट्रिक लगा लो, ठीक। आठवां के बाद क्वेश्चन नंबर नाइन पे ट्रिक लगाओ, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट के बाद आप आओगे तेरह पॉइंट चार में, तेरह पॉइंट चार में उदाहरण नंबर बारह पे ट्रिक लगाओगे, बारह के बाद तुरंत उदाहरण नंबर चौदह पे ट्रिक आप लगाओगे, ट्रिक लग जाओ भाई, हम चौदह के बाद तब नीचे आओगे, ये उसी में चौदह का ही पार्ट है, तेरह पॉइंट फोर में, ये तो वही क्वेश्चन हमने बताया ना भाई, तेरह पॉइंट फोर ही तो है, तेरह पॉइंट फोर का लगाया है ना अभी, उसी का लगता है दोबारा आ गया। तेरह पॉइंट फोर का क्वेश्चन नंबर चौथा, क्वेश्चन नंबर पाँचवा ट्रिक लगाया ना आप लोग, आगे बढ़िए, खत्म, तेरह पॉइंट फोर तक खत्म। अब यहाँ पे चौदह लेसन, चौदहवां लेसन है सांख्यिकी, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और इसमें जो जो मैं ट्रिक आपको बता रहा हूँ उस क्वेश्चन को एकदम रट जाना है, आपको रट जाना है, ठीक है, अगर सौ में सौ नंबर लाना चाहते हो तो। देखो चौदह पॉइंट वन का क्वेश्चन नंबर तीसरा रटा होना चाहिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अगर आगे बढ़ते हैं तो प्रश्न नंबर सातवां पे ट्रिक लगा लो। प्रश्न नंबर सातवें के बाद आगे अगर बढ़ते हो तो प्रश्न नंबर इस आठवें पर ट्रिक लगा लो। प्रश्न नंबर आठवां बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न नंबर आठवां है। प्रश्न नंबर आठवां हो गया, तब आप चौदह पॉइंट दो में जाओगे और चौदह पॉइंट दो में क्वेश्चन नंबर तीसरे पर ट्रिक लगाओगे। क्वेश्चन नंबर तीसरा जैसे ट्रिक लगता है आपका, क्वेश्चन नंबर तीसरे के बाद नीचे आएंगे क्वेश्चन नंबर पाँचवा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन नंबर पाँचवा। पाँचवा पे ट्रिक लगा लिए, आगे बढ़ो, प्रश्न नंबर सातवां पे ट्रिक लगाओ। प्रश्न नंबर सातवां कह रहा हूँ, सॉरी, उदाहरण नंबर सातवां, एग्जाम्पल सातवां, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है। इसके बाद नीचे बात करेंगे तो उदाहरण नंबर आठवां बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उदाहरण आठवां हो गया ना। अब प्रश्नावली चौदह पॉइंट तीन स्टार्ट करो। चौदह पॉइंट तीन में क्वेश्चन नंबर तीसरा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस पर ट्रिक लगा लो। इसके बाद क्वेश्चन नंबर तीसरा के बाद ये उसका नीचे ग्राफ है, क्वेश्चन नंबर चौथा, क्वेश्चन नंबर चौथा पे ये आंकड़ा दिया हुआ है, इसको नोट करो, ट्रिक लगा लो। इसके बाद नीचे जैसे जाओगे उदाहरण नंबर नाइन से मुलाकात होगा, उदाहरण नंबर नाइन को सॉल्व कर लो, ठीक है, ट्रिक लगा लो। उदाहरण नंबर नाइन के बाद four point four, four point four में क्वेश्चन नंबर दूसरे पर ट्रिक लगाओ। क्वेश्चन नंबर दूसरे के बाद ट्रिक लगाने के बाद नीचे आओ, क्वेश्चन नंबर तीसरा पर ट्रिक लगाओ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तीसरा की बात है पूरा का पूरा खत्म। अब देखा है आपने पूरा बुक का, हमने आप लोगों की एनसीईआरटी बुक का हमने आप लोगों को ट्रिक लगा लिया। वादा मेरा है कि जो बंदा इतना क्वेश्चन की प्रैक्टिस चार चार घंटे डेली पढ़ के इन क्वेश्चनों को प्रैक्टिस कर लिया, एक क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। एक क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ, पूरे में सौ में सौ बंदा वो लाएगा, ठीक है। तो वीडियो को शेयर कर दो, इतना शेयर कर दो ताकि सबके पास जा पाए, सबके पास कोई बच ना पाए जो हाई स्कूल में पढ़ता हो, ठीक है। और इस बार math में सौ में सौ आप लोगों का जो जो लोगों का डर लग रहा था, पूरा हमने इस पर रिसर्च करके सारे क्वेश्चंस बता दिए, उसको पढ़ लो अच्छे तरीके से। तो चलो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो को जरूर शेयर कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो।